StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, भारत के North-East में एक छोटा सा राज्य है नागालैंड, और इसका जो बॉर्डर है वो आपको भारत में अरुणाचल प्रदेश, आसाम और मणिपुर के साथ देखने को मिलता है, और इंटरनेशनल बॉर्डर म्यांमार है जैसा कि आप सब जानते हैं। लेकिन आप सोच के देखिए, इस छोटे से राज्य में भी एक सेपरेट state की मांग की जा रही है और काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर जिस रीजन में इसकी मांग की जा रही है ना, मैं आपको बता दूं काफ़ी चौंकाने वाला है। इस बार के लोकसभा चुनाव के अंदर एक भी पर्सन ने, उस रीजन के एक भी पर्सन ने वोट नहीं डाला था, और ये चिंताजनक बात है क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि वहां पर अगर कोई भी पर्सन वोट नहीं डालेगा तो कैसे यहां पर किसी भी प्रतिनिधि को चुना जा सकेगा। तो इसी को लेकर थोड़ा सा हम देखेंगे, क्योंकि यहां पर लेटेस्ट अब ये खबर आई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कुछ प्रपोजल दिया गया था और उसी का रिप्लाई यहां पर नागालैंड की सरकार कर रही है। तो क्या होने वाला आगे आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, यहां पर अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, आज से हमारे जो नए बैचेज हैं, चाहे 2026 के या फिर 2027 ये स्टार्ट हो रहा है, और इसका लिंक दिया हुआ है कमेंट सेक्शन में, आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या रहा है। देखिए, काफी महीनों के बाद फाइनली नागालैंड की सरकार ने यह कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो हमें ड्राफ्ट भेजा गया था, एक्चुअली क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ समय पहले एक ड्राफ्ट भेजा था जिसका नाम है मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट। वो नागालैंड के छह डिस्ट्रिक्ट को लेकर है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। इनफैक्ट अगर आप देखोगे यहाँ पर ये नागालैंड का मैप आपको देखने को मिलेगा, तो इसका जो ईस्टर्न वाला पार्ट है ना यहाँ पर, जिसका बॉर्डर आप देख सकते हैं ज़्यादातर आपको म्यांमार के साथ सटता हुआ देखने को मिलता है। तो इस छह डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसकी मांग हो रही है, और इसी को लेकर ये जो पूरा मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नागालैंड सरकार को भेजा था। और नागालैंड में भी ध्यान रखिएगा यहाँ पर एनडीए की सरकार है, लेकिन अब जाकर फाइनली नागालैंड की सरकार ने कहा है कि हम यहाँ पर ये जो रिप्लाई है सेंट्रल गवर्नमेंट का वो करने के लिए रेडी हैं। देखिए यहाँ पर जैसा मैं आपको बता रहा था कि यहाँ के जो लोग हैं ना ईस्टर्न वाले साइड के, उनका लंबे समय से एक सेपरेट state का मांग रहा है, या फिर आप कह सकते हैं ग्रेटर ऑटोनॉमी का। जैसे कि आपको पता है कि अगर मान लो अगर कोई एक राज्य है और वहां पर जैसे कि फॉर एग्जांपल नागालैंड की बात करें तो इसकी कैपिटल है कोहिमा, तो यहाँ पर जो ईस्टर्न वाले पार्ट के लोग हैं उनका कहना है कि उनके पास खुद अपने पास पावर होनी चाहिए, इसके लिए वो एक अलग राज्य की मांग कर रहे हैं। और इसी की वजह से यहाँ पर चिंता की बात यह हो गई क्योंकि लोकसभा चुनाव के अंदर इस पूरे रीजन में एक भी वोट वहां के लोगों ने नहीं डाला। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि आखिरकार ये सेपरेट state की डिमांड क्यों की जा रही है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, यहां पर जो सेपरेट state की डिमांड है वो नागालैंड के छह ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट से की जा रही है। वो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जैसा कि आप देख सकते हो, एक हो गया मोन और इसके अलावा हो गया लॉन्गलैंग, ठीक है। I am sorry अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन सही नहीं हो पा रहा है यहाँ पर, बट इसके अलावा यहाँ पर एक और जो डिस्ट्रिक्ट है टुएंगसैंग, फिर इसके अलावा यहाँ पर हो गया नोकलैक और शेमाटोर, इसके अलावा यहाँ पर नीचे किपरे। तो ये जो छह डिस्ट्रिक्ट आप देख रहे हो, इसी के बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं। ये छह डिस्ट्रिक्ट को लेकर एक अलग सेपरेट state की मांग की जा रही है और इस छह डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप देखिए कई सारे आपको ट्राइब्स देखने को मिलते हैं। सेवन ट्राइब्स, कोन्याक ट्राइब हो गया, चांग हो गया, सैंगटाम हो गया, इस तरह के आपको ट्राइब्स देखने को मिलेंगे। और नागालैंड की जितनी भी पॉपुलेशन है उसका थर्टी परसेंट अकेले इस पूरे रीजन के अंदर रहती है। और नागालैंड के अगर आप असेंबली में देखोगे, नागालैंड की असेंबली अगर आप इस समय प्रेजेंट में देखो तो टोटल सिक्सटी सीट्स है। और यहाँ पर भी आप देखिए तो एक्चुअली कोई ऑपोजिशन है ही नहीं, सभी के सभी सिक्सटी जो मेंबर्स हैं उन्होंने एनडीए गवर्नमेंट को ज्वाइन कर लिया है। तो ये आपको देखने को मिलेगा, जिसमें बीजेपी के पास बारह सीट्स हैं। तो इन 60 सीट्स में से जो 20 सीट्स है, 20, वो करीब आपको इन 6 डिस्ट्रिक्ट से देखने को मिलती है, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंस रखता है अपने आप में। देखिए यहाँ पर जो डिमांड की जा रही है एक सेपरेट state की, ये बोला जा रहा है कि काफी लंबे समय तक इस रीजन को अभी तक कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया है। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं, यहां पर एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ई एन पी ओ, जिस जो इस पूरे चीज को लेकर, इस पूरे डिमांड को लेकर काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है, ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन। तो इन्होंने दो हज़ार दस में प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को, उस समय मनमोहन सिंह जी जो है प्राइम मिनिस्टर थे, उनको यहाँ पर एक मेमोरेंडम जो है सबमिट किया था और एक सेपरेट state की मांग की थी। और उसमें उन्होंने यहाँ पर कहा था कि उस पूरे रीजन में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट डेफिसिट है, यहाँ पर जो सरकार बनती है वो इस रीजन के ऊपर ध्यान भी नहीं देती, एंड इसी की वजह से हम चाहते हैं कि हमें एक सेपरेट state बना दिया जाए ताकि हम अपने ऊपर ध्यान रख सकें। खैर क्वेश्चन अब यहाँ पर यह आता है कि डिमांड तो किया गया था दो हज़ार दस में, अभी इसको लेकर क्या स्टेटस है। देखो ये समय समय पर अगर आप देखोगे तो सामने आता रहता है ये जो डिमांड है। और स्पेशली पिछले साल एक्चुअली क्या हुआ था, फरवरी के महीने में नागालैंड का चुनाव हुआ था, उस राज्य का चुनाव हुआ था, और उसमें जो ये ऑर्गेनाइजेशन है ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने पहले ही वहां के लोगों को कह दिया कि आपको इस असेंबली के अंदर कोई भी वोटिंग नहीं करनी है। मतलब चुनाव था पिछले साल दो हज़ार तेईस में और इन्होंने अगस्त दो हज़ार बाईस से ही कहना स्टार्ट कर दिया था अपने लोगों को कि जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी एक सेपरेट state की, तब तक आप में से कोई भी लोग यहाँ पर वोट देने मत जाना। लेकिन जैसे ही ये इलेक्शन सामने आने वाला था उसकी जस्ट कुछ समय पहले ही, कुछ हफ्ते पहले ही ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन ने अपना जो बॉयकॉट कॉल है उसको विड्रॉ कर दिया था। और इसका कारण ये था क्योंकि union ministry of home affairs directly जो अमित शाह की जो जी की जो मिनिस्ट्री है, होम अफेयर्स मिनिस्ट्री, उन्होंने यहाँ पर एक सोल्यूशन के लिए आ, कहा था इस ऑर्गेनाइजेशन को कि हम एक म्यूचुअली एग्रीड सोल्यूशन पर आएंगे ताकि आपकी जो भी डिमांड है उसको पूरा किया जा सके, लेकिन आप इस असेंबली इलेक्शन को बॉयकॉट मत करिए। और उसके बाद से अगर आप देखोगे तो होम मिनिस्ट्री के साथ कई सारी मीटिंग्स हुई हैं ईएनपीओ के साथ मिलकर। और इसी साल मैं आपको बता दूं, इसको देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक ड्राफ्ट भेजा था नागालैंड सरकार को, जो कि मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना, वही वाला ड्राफ्ट है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने नागालैंड सरकार को भेजा और कहा कि आपका इसको लेकर क्या ओपिनियन है, आप हमें बताइए। लेकिन क्या है कि तब से लेकर वो ड्राफ्ट वहीं पर अटका हुआ है, उसको लेकर कोई भी चीजें आगे नहीं बढ़ रही थी। और इसी को देखते हुए क्या होता है, इसी साल फिर अप्रैल के महीने में लोकसभा का चुनाव भी आता है। तो अप्रैल के महीने में जो लोकसभा का चुनाव था, उन छह डिस्ट्रिक्ट के अंदर किसी ने भी वोट नहीं किया। ईएनपीओ ने कह दिया कि इस बार हम लोकसभा में चुनाव में वोट नहीं करेंगे क्योंकि अभी तक हमारी जो मांग है वो पूरी नहीं हो पाई है। अब देखिए यहाँ पर नागालैंड सरकार और जो ईस्टर्न नागालैंड पीपल ऑर्गेनाइजेशन है, दोनों एक दूसरे के ऊपर फिंगर्स कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बोल रहे हैं। जो ईएनपीओ है उन्होंने कहा है कि state गवर्नमेंट जानबूझकर ये जो ड्राफ्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट ने भेजा था उसके ऊपर बैठ गई है, इसको लेकर कुछ आगे काम नहीं कर रही है। वहीं यहाँ पर जो नागालैंड सरकार है उनका कहना है कि देखिए इसमें थोड़ा सा समय लगता है, यहाँ पर बातचीत करनी होती है, हम आपके साथ बातचीत करेंगे, वहाँ के जो लेजिस्लेटर्स हैं उनके साथ बातचीत करेंगे, तभी तो हम सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्लाई कर पाएंगे। और इसी को देखते हुए फाइनली यहाँ पर पिछले हफ्ते बताया जा रहा है कि नागालैंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स जो मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि हमने डिस्कशन किया है ईएनपीओ के साथ, ईस्टर्न नागालैंड लेजिस्लेटर्स यूनियन के साथ, और अब हम जाकर अपना रिप्लाई सेंट्रल गवर्नमेंट को करेंगे। और क्वेश्चन अब यहाँ पर यह आता है कि नागालैंड सरकार ने इसको लेकर क्या निर्णय लिया है। देखो बताया ये जा रहा है, जो अभी तक सोर्सेज के माध्यम से खबरें आई हैं, कि नागालैंड सरकार ये चाहती है कि देखो हम एक सेपरेट state तो नहीं कर सकते, भले यहाँ पर मांग की जा रही है एक सेपरेट state की, हम अलग राज्य तो नहीं कर सकते, लेकिन नागालैंड के अंदर ही यहां पर इसको ज्यादा हम ऑटोनॉमी दे देंगे, मतलब ज्यादा स्वायत्तता दे देंगे ताकि वो अपना डिसीजन खुद ले सकें। जैसे कि फॉर एग्जांपल उनको ज़्यादा फाइनेंशियल पावर दिया जाएगा, एग्जीक्यूटिव पावर दिया जाएगा, उनके लिए एक सेपरेट लेजिस्लेचर बनाया जाएगा ताकि वहां के लोग अपने ही लोगों को चुनें और वो लोग डिसाइड करें कि उनका पैसा कहां पर खर्च होगा। ये यहां पर अभी तक बताया जा रहा है। और पिछले ही हफ्ते यहां पर जो नागालैंड के मिनिस्टर हैं, that is parliamentary affairs minister, उन्होंने ये भी बताया कि देखिए जो हेडक्वार्टर है वो तो आपका कोहिमा में ही रहेगा, लेकिन जो रीजनल हेडक्वार्टर है वो हम यहां पर शिफ्ट कर सकते हैं किसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ताकि अगेन उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस मिल सके। और देखिए उन्होंने ये भी कहा कि ये सारी चीजें जो हमारे संविधान के अंदर अलग से आर्टिकल बनाया गया, आर्टिकल 370 ए उसी के तहत की जाएंगी। अब देखिए 371 ए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। जब नागालैंड बनाया गया था, नागालैंड स्टार्टिंग से कोई अलग राज्य नहीं था, बेसिकली आसाम से इसको सेपरेट किया गया था 1963 में, जब यहाँ पर एक 16 पॉइंट एग्रीमेंट हुआ था between Naga Naga People's Convention and Union of India के बीच में। और ये जो 371 ए एक स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है नागालैंड के लिए, जहां पर उनका जो कस्टमरी लॉ है नागा पीपल का, उनको प्रोटेक्ट करके रखा जाए, इसी की वजह से ये बनाया गया था। लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट ये कह रही है कि हमने यहाँ पर रिप्लाई करना अब स्टार्ट कर दिया है, जो भी प्रपोजल है उसको लेकर हम सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्लाई करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ ये जो ईस्टर्न नागा पीपल ऑर्गेनाइजेशन है जो इस पूरे मांग को लेकर आगे बढ़ रही है, उनका ये कहना है कि देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमें अभी तक किसी भी प्रकार का प्रपोजल नहीं भेजा है। जो प्रपोजल भेजा गया था वो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट को भेजा गया था। अब स्टेट गवर्नमेंट अपनी तरफ से सेंटर को रिप्लाई देगी और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट हमें जो कहेगी उसके बाद हम देखते हैं कि हम इसको लेकर क्या डिसीजन लेंगे। देखना होगा कि क्या ये लोग ऑटोनॉमी के लिए मानते हैं कि नहीं मानते हैं, या फिर अपना जो सेपरेट state का मांग है उसी को लेकर अड़े रहेंगे, वो देखने वाली बात होगी। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी ये पूरा मुद्दा चल रहा था वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले आप सभी के लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए North-East के अंदर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे ट्रेडिशंस, काफ़ी ब्यूटी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपको बताना है इन तीन सेंटेंस को पढ़कर कि हम किस ट्रेडिशनल डांस के बारे में हम बात कर रहे हैं। इन चार ऑप्शन में से आप बताइए। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ है तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।